आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपको अपने फ़ोन से कॉल करने पर ये प्रॉब्लम आ रही है, mobile network is not available, तो इसे कैसे ठीक करें। तो इसे ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए और सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको मिलेगा SIM card and mobile network या फिर ओनली मोबाइल नेटवर्क के नाम से ये वाला ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद आपको जिस सिम से ये प्रॉब्लम आ रही है कॉल करने पर, उस सिम में कुछ सेटिंग्स करिए। तो सिम वन से प्रॉब्लम आ रही है तो सिम वन की सेटिंग्स करिए। सिम टू में आपको अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो सिम टू की सेटिंग्स करिए। हमारे फ़ोन में ओनली एक सिम कार्ड है तो इसमें ही हमें सेटिंग्स करनी है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा एक ऑप्शन नेटवर्क मोड, इस पर आप क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद ऊपर आएगा यहाँ पर four G, three G, two G, इसे आप सेलेक्ट करिए। यानी कि जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करिए। तो यहाँ पर फोर जी सेलेक्ट करने के बाद नीचे अगर आपका वोल्टी एच डी कॉल चालू नहीं है तो इसे यहाँ से चालू करिए। उसके बाद नीचे कैरियर पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा ऑटो रजिस्टर का ऑप्शन, तो ये आपका चालू होता है, आप इसे बंद करिए। बंद करने पर ये फिर से सर्चिंग लेगा, तो एक से दो मिनट का वेट करिए। अब यहाँ पर ये नेटवर्क अपने आप सेलेक्ट कर लेगा, तो यहाँ से अब इसे चालू करिए। उसके बाद बैक आइए, अब फिर से बैक आ जाइए, अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए यानी बंद करके चालू करिए और चेक करिए। अब आपको कॉल करने पर mobile network is not available जैसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें।